हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे seborrheic dermatitis के, उसके इलाज को समझेंगे और कारण को। कि ये क्रोनिक स्किन की इन्फ्लेमेटरी कंडीशन है, काफ़ी इरिटेटिंग कंडीशन है जो कभी ठीक हो जाती है, कभी दोबारा से आ जाती है। कुछ लोगों में थोड़ा माइल्डर फॉर्म में रहती है, कुछ लोगों में काफ़ी सीवियर हो जाती है। तो इसी को समझेंगे कि एक्चुअली इसका कैसे इलाज किया जाए। seborrheic dermatitis मतलब कि जैसा कि नाम सजेस्ट करता है कि डर्मेटाइटिस होती है, स्किन के अंदर इन्फ्लेमेशन होता है और सिबोरिया का मतलब होता है कि ज़्यादा सीबम का प्रोडक्शन होना, ऑयल का प्रोडक्शन होना। तो शरीर के ऐसे हिस्से जहाँ पाइलोसिबेसियस यूनिट मतलब जो सीबम प्रोडक्शन की ग्लैंड ज़्यादा होती है वहाँ पे बीमारी कॉमन होती है, राइट। इसके Location की बात करें तो ज़्यादातर केसेस में चेहरे में, जैसे नाक के बाजू में या चिन पे, जो बियर्ड एरिया है, दाढ़ी, कान के आसपास और सिर पे, ये कॉमन Location है। इसके अलावा बाजू में हो सकता है, छाती पे हो सकता है, पीठ में हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे भी सीबेसियस यूनिट होती है, राइट। ये कॉमन Location है और इसमें जो लीजन आता है बेसिकली इसमें स्केलिंग होती है, राइट। ऊपर की जो स्किन है वो एक्सफोलिएट होके एक स्केली सा लीजन जो थोड़ा इन्फ्लेमेटरी भी होता है, थोड़ी ईचिंग भी हो सकती है और रेडनेस हो सकती है। तो स्केलिंग होना जो कि ड्राई वेदर में ज़्यादातर जो ठंड का मौसम होता है उस समय खुजली हो सकती है और उसके अंदर लालपना हो सकता है। तो बेसिकली इसमें जो ट्रीटमेंट का एम रहता है कि इस स्केलिंग को हटाना है, इन्फ्लेमेशन को कम करना है और इसके अलावा इसमें फंगस का भी इन्वॉल्वमेंट होता है, तो उस फंगस के प्रोलिफरेशन को रोकना है, ऑयल के प्रोडक्शन को कम करना है, ईचिंग और इन्फ्लेमेशन को कंट्रोल करना है। तो बेसिकली इसके इलाज का ये एम होता है। seborrheic dermatitis के अगर कारण की बात करें तो इसमें होता क्या है, एक तो ऑयल का प्रोडक्शन जैसा कि मैंने बताया वो बढ़ जाता है। वो ऑयल के प्रोडक्शन बढ़ने से स्किन सरफेस पे एक fungus है malassezia, उसका प्रोलिफरेशन हो जाने लगता है, उसकी ग्रोथ होने लगती है और स्किन है उसका प्रोलिफरेशन होता है, उससे स्केली लीजन आते हैं। इसके अलावा लाइफ स्टाइल से संबंधित बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि किसी को किसी चीज़ का स्ट्रेस हो लाइफ में, किसी भी चीज़ का तनाव हो सकता है, रात में नींद नहीं आती अच्छे से। इसके अलावा ये बीमारी फैमिली में होती है, पारिवारिक कंडीशन, अगर दादा या पिताजी को है तो उसके बच्चे को हो सकती है, राइट। तो ये फैमिलियल कंडीशन है। इसके अलावा ऐसे लोग जिनमें इम्यूनिटी कम रहती है, इम्यूनो सप्रेशन कंडीशन है, जैसे कि किसी को एच आई वी का इन्फेक्शन है, कैंसर है, कैंसर की दवाइयाँ चल रही हैं, बोन मैरो का ट्रांसप्लांट हुआ है या लीवर लंग्स का ट्रांसप्लांट हुआ है, या बहुत सारे केसेस में ऐसी दवाइयाँ चलती हैं जिससे शरीर की इम्यूनिटी कम हो जाए, उन लोगों में हो सकता है। कई बार जो इपीलेप्सी के मरीज़ होते हैं, depression के पेशेंट्स होते हैं या जिनको मानसिक दवाइयाँ चलती रहती हैं, उन सारे लोगों में भी ये seborrheic dermatitis होने के चांसेस रहते हैं, राइट। तो एग्जैक्टली कोई एक कारण नहीं होता, इसलिए इसका इलाज कर पाना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। ज़्यादातर केसेस में फंगस के इन्फेक्शन को कंट्रोल करना, सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करना, ऊपर जो स्केलिंग की प्रॉब्लम है उसको कंट्रोल करना है। तो बेसिकली ये क्या है, dandruff होता है, जो बालों में dandruff होता है उसका ये सीवियर फॉर्म ही होता है और उसी तरीके से ही इसका इलाज होता है, राइट। ये बड़ों में भी होता है और बच्चों में भी एक प्रॉब्लम होती है, जो छोटे इन्फेंट होते हैं उनमें cradle cap बोलते हैं, उनके पूरे सिर में इस तरह से seborrheic dermatitis की प्रॉब्लम हो जाती है। ये seborrheic dermatitis एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं होती और यूजली शरीर को बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। अब अगर इसके इलाज की बात करें तो इलाज हमें क्या करना है, एक तो एंटी इन्फ्लेमेटरी ट्रीटमेंट, जो इन्फ्लेमेशन है वो सबसाइड हो जाए, खुजली कम हो जाए, फंगस ठीक हो जाए, ऑयल का प्रोडक्शन हमें कम करना है और जो स्केलिंग है उसको ठीक करना है। तो सबसे पहले हमारे पास चार चीज़ें हैं, उनकी वन बाय वन बात करते हैं। एक तो आपको shampoo अपना सही सिलेक्ट करना है, आपको जो फेस वॉश क्लेंजर है वो सही सिलेक्ट करना है, साबुन और क्रीम अगर लगाते हैं तो वो सही सिलेक्ट करना है, राइट। यही बेसिकली हमारे ट्रीटमेंट का एम होना चाहिए। और एक मॉइस्चराइज़र है, क्योंकि अगर चेहरे पे आप कुछ भी गलत चीज़ लगा लेते हो तो ये प्रॉब्लम बढ़ जाती है। कुछ केसेस में भी देखा गया कि अलग अलग तरह के जो साबुन होते हैं, क्रीम होती हैं, सीरम, फेस वाश, इनके गलत प्रयोग से भी ये seborrheic dermatitis की प्रॉब्लम बढ़ती है। अब हम लोग सबसे पहले बात करते हैं shampoo की। आपको हमेशा एंटी dandruff shampoo सेलेक्ट करना है। एंटी dandruff shampoo मार्केट में बहुत तरह के आते हैं, उनमें से आप कोई भी ले सकते हैं। सबसे अच्छा रहेगा कि जिसमें जिंक पायरिथियन डला हो, या तो उसमें सैलिसिलिक एसिड डला हो, कीटोकोनाजोल डला हो, कोल्टार डला हो, साइक्लोपैराक्स डला हो, इस तरह की चीज़ें रहती हैं जो एंटी dandruff shampoo के फॉर्म में काम करती है। क्योंकि अगर seborrheic dermatitis चेहरे पे है तो बहुत चांस है कि बालों में होगा, स्पेशली कान के पीछे और साइड में देखेंगे तो बालों में भी होगा। तो एंटी dandruff shampoo से नहाना है, उसी shampoo को आप चाहें तो दाढ़ी पे लगा भी सकते हैं, कानों के आसपास, राइट। तो ये पहली स्टेप हो गई। अब आपका जो चेहरा है, अगर किसी के चेहरे में है तो एक क्लेंजर यूज करना है। कैसा क्लेंजर? जो ऑयल फ्री नॉन कोमेडोजेनिक होता है, जिसमें ना तो सल्फेट हो ना पैराबेन हो। तो paraben free, oil free, sulphate free, right, non comedogenic cleanser आपको यूज करना है। उससे चेहरों को साफ़ करना है। वो साफ़ करने का जो बेसिक एम रहता है कि जो स्केलिंग की प्रॉब्लम है, जो ड्राइनेस हो रही है, वो स्किन वहाँ से निकल जाए, साफ़ हो जाए। उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाना है। अब जो मॉइस्चराइज़र है वो भी आपको सिलेक्ट करते समय ये ध्यान रखें कि ये वाटर बेस्ड होना चाहिए, मतलब उसमें ऑयल नहीं होना चाहिए। ऑयली अगर मॉइस्चराइज़र आप यूज करते हो तो बेसिक जो प्रॉब्लम है इस बीमारी की कि ऑयल का प्रोडक्शन ही ज़्यादा हो रहा है, तो ऑयल बेस्ड अगर मॉइस्चराइज़र आप यूज़ करोगे तो जो स्किन सरफेस पे फंगस है उसको फूड मिलता रहेगा, उसको खाना मिलता रहेगा, क्योंकि बेसिकली उसका जो खाना है वो लॉन्ग चेन फैटी एसिड होता है। तो बाल को धुल लिया, क्लेंजर से चेहरे को धुल लिया, फिर मॉइस्चराइज़र लगा दिया। तो हमारे मॉइस्चराइज़र से जो ड्राइंग की प्रॉब्लम है, जो सूखेपन की प्रॉब्लम है, वो ठीक हो जाएगी। अब इसके बाद आपको अपने लाइफ स्टाइल पे भी काफ़ी फोकस करना पड़ेगा, जैसे कि अगर किसी तरह की स्ट्रेस है तो उसको रिमूव करना है, अगर स्मोकिंग की जैसे किसी को आदत है या अल्कोहल की आदत है तो उसको भी हटाने से फ़ायदा होता है। खाने में सुधार लाएं, सब्जियां ज़्यादा खाएं, सलाद ज़्यादा खाएं, राइट, फ्रूट्स ज़्यादा खाएं, राइट, इससे भी काफ़ी आराम मिलता है। तो लाइफ स्टाइल भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है, क्योंकि अगर शरीर मजबूत रहता है, अगर इम्यून सिस्टम ठीक रहता है तो इसकी प्रॉब्लम कम हो जाती है, राइट। तो ये तो बात हो गई कि जिनको कम हो, जिनको माइल्ड अगर seborrheic dermatitis है या विंटर के सीजन में थोड़ा बहुत आ गया, लेकिन ऐसे लोग जिनको सीवियर seborrheic dermatitis मतलब स्केलिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, रेडनेस बहुत ज़्यादा है, खुजली हो रही है, उस केसेस में फिर टॉपिकल एंटी फंगल क्रीम आती है, मतलब कि कीटोकोनाजोल के जैसे क्रीम है या साइक्लोपैरॉक्स क्रीम है, ये क्रीम लगाई जा सकती है। और साथ में स्टेरॉइड की भी, टॉपिकल स्टेरॉइड की भी क्रीम आती है, वो भी लगाई जा सकती है कुछ दिनों के लिए, ताकि इन्फ्लेमेशन वगैरह सबसाइड हो जाए। ये दोनों ट्रीटमेंट आपको डॉक्टर की सलाह से ही चालू करने हैं, डर्मेटोलॉजिस्ट के ऑब्जर्वेशन में ही लेना। अगर एंटी फंगल क्रीम और स्टेरॉइड की क्रीम लगा रहे हैं, क्योंकि इनके थोड़े बहुत डिसएडवांटेज हो सकते हैं, बात चूँकि चेहरे की है तो ज़्यादा सावधानी से काम करना होता है। इस ट्रीटमेंट को आप एक डेढ़ महीने ले, प्रॉब्लम सबसाइड हो जाएगी और दिनचर्या में बदलाव करें। तो ये तो बात हो गई कि seborrheic dermatitis की क्या मॉडर्न मेडिसिन में इलाज है। जैसा कि मैंने बताया कि इसमें पाँच छः चीज़ें होती हैं, जैसे कि सैलिसिलिक एसिड है, इसके अलावा कीटोकोनाजोल है, कोल्टार हो गया, राइट, सल्फ़र हो गया, या साइक्लोपराक्स हो गया, जिंक पायरिथियान हो गया, कोल्टार हो गया। ये सारे मोटे तौर पे seborrheic dermatitis में ये सारी दवाइयाँ काम करती हैं। इनके आपको लोशन भी मिल जाएंगे, shampoo भी मिल जाएगा, साबुन भी मिल जाएगा, क्रीम भी मिल जाएगी, फेस वॉश भी, क्लेंजर, सब कुछ मिलता है। तो आप अपने हिसाब से इनको सेलेक्ट कर लीजिए। और इसके अलावा कुछ नेचुरल तरीके हैं, उनसे भी ये seborrheic dermatitis को कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है। जो नेचुरल चीज़ें होती हैं उसमें भी मोस्टली इसी टाइप का काम होता है। एक तो काम ये होता है कि जो उनके अंदर एक्सफोलिएटिंग प्रॉपर्टी होती है, मतलब स्किन की जो ऊपर की लेयर होती है उसको हटा देती हैं। दूसरा वो स्किन को हाइड्रेशन प्रोवाइड कराती हैं, और तीसरा उसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है। तो इस तरह के जो नेचुरल चीज़ें हैं जो घरेलू उपचार हो सकते हैं, उसमें एक तो एलोवेरा है, वो अलग-अलग रूप में लगाया जा सकता है, वो काफ़ी सूदिंग इफेक्ट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी इफेक्ट है। इसके अलावा टी ट्री ऑयल है, उसका भी अच्छा रोल है, उसके भी अलग-अलग तरह के मार्केट में प्रोडक्ट आते हैं नेचुरल नाम से।
और इसके अलावा जैसे कि कोकोनट ऑयल है वो लगा सकते हैं, वो भी जो ड्राई स्किन है उसके लिए अच्छा काम करता है। इसके अलावा हल्दी है वो भी अच्छा काम करती है। टर्मरिक का भी काफ़ी अच्छा यूज है। जो नींबू है या जो दही है उसके अंदर एसिड होते हैं, साइट्रिक एसिड और लैक्टिक एसिड दही में होता है, जो कि ऊपर की लेयर है स्केलिंग की प्रॉब्लम उसको ठीक कर देगा। तो दही और नींबू से चेहरा साफ़ किया जा सकता है। इसके अलावा एक एप्पल साइडर विनेगर है, राइट, उसके अंदर एसिटिक एसिड होता है, काफ़ी सारे लोग उसको भी यूज करते हैं। बहुत सारी जो कंपनियां हैं वो एप्पल साइडर विनेगर को ही as a natural seborrheic dermatitis cleanser या इस तरह से यूज करती हैं। तो ये कुछ नेचुरल चीज़ें होती हैं जिसमें इस तरह की प्रॉपर्टी होती है। मोटी मैंने प्रॉब्लम बता दी कि तीन चार तरीके की इसमें प्रॉब्लम होती है, इसलिए कोई एक इलाज ही परफेक्ट नहीं होगा, बेस्ट नहीं होगा, आपको खुद समझना पड़ेगा। कुछ चीज़ों को अवॉइड करना है, स्पेशली विंटर के सीज़न में, जैसे कि गर्म पानी से नहाना या डायरेक्ट सन एक्सपोजर से बचना है। I hope जिसको भी seborrheic dermatitis होगा उसको बेसिक इसके इलाज को और इस बीमारी को समझने में मदद मिलेगी इस वीडियो से, ऐसी मेरी उम्मीद।